इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नागरिकता संशोधन कानून को लेकर आज राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन हो रहा है। CAA के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन को देखते हुए कई हिस्सों में धारा 144 लगाई गई है। लेफ्ट की पार्टियों ने आज भारत बंद का आह्वान किया है। CAA के खिलाफ उत्तर प्रदेश और बिहार में गुरुवार को राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन है। CAA के खिलाफ पुलिस प्रशासन पूरी तरह चौकन्ना है। इससे निपटने के लिए रणनीति भी तैयार हो चुकी है। उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। यूपी के संभल में प्रदर्शनकारियों ने सरकारी बस में आग लगा दी है। कर्नाटक में प्रदर्शनकारी फिर से नागरिकता कानून के खिलाफ बेंगलुरु के टाउन हॉल में इकट्ठा होने लगे। कांग्रेस विधायक रिजवान अरशद को पुलिस ने हिरासत में लिया। शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल ने लोगों से अपील की है कि विरोध प्रदर्शन हिंसक नहीं होना चाहिए। अधिनियम के अनुसार मैंने संसद में भी कहा था कि किसी भी धर्म को इस अधिनियम से बाहर नहीं किया जाना चाहिए। महाराष्ट्र में नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन को लेकर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। कोलकाता में फिल्म निर्माता अपर्णा सेन ने भी नागरिकता अधिनियम और राष्ट्रीय रजिस्टर ऑफ सिटीजन यानी NRC के खिलाफ विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिया। नागरिकता कानून के खिलाफ कांग्रेस नेताओं हरीश रावत और रिपुन बोरा विरोध में भाग लिया। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा कि आज देश में कानून व्यवस्था बिगड़ रही है। आज सभी नागरिकों में एक डर है। मैं केंद्र सरकार से अपील करता हूं कि वह इस कानून को न लाएं, बल्कि युवाओं को रोजगार दें। कर्नाटक के मुख्यमंत्री BS Yediyurappa ने कहा कि मैं ईमानदारी से सभी राजनीतिक दलों, नेताओं और लोगों से अपील करता हूं कि नागरिकता कानून के मुद्दे पर शांत रहें। CAA इस देश के लोगों के लिए कोई खतरा नहीं है। यह केवल अन्य देशों के लोगों के लिए लागू एक अधिनियम है जो भारतीय नागरिकता चाहते हैं। CAA के खिलाफ हैदराबाद में एक रैली में भाग लेने जा रहे दर्जनों कार्यकर्ताओं और वामपंथी नेताओं को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। पुलिस बल ने प्रदर्शनकारियों को शहर का दिल कहे जाने वाले एग्जीबिशन ग्राउंड में जाने के दौरान रोका। वामपंथी दलों और कई मुस्लिम संगठनों ने एग्जीबिशन ग्राउंड से राज्य विधानसभा भवन तक रैली का आह्वान किया था। हालांकि रैली करने के लिए पुलिस ने अनुमति नहीं दी थी। रैली में शामिल होने के लिए जा रहे भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी CPI के नेता व पूर्व सांसद अजीज पाशा भी गिरफ्तार किए गए लोगों में शामिल हैं। गिरफ्तारी का विरोध कर रहे अजीज पाशा ने कहा, यह अन्यायपूर्ण है, यह लोकतंत्र है या पुलिस राज। उनका कहना है कि वह संविधान और वामपंथी दलों से जुड़े मुद्दे पर चुप नहीं बैठेंगे। इसके साथ ही पुलिस कर्मियों ने बुर्का पहनी महिलाओं को भी रैली में जाने से रोका। इस रैली की योजना वास्तविक तौर पर ऐतिहासिक चार मीनार से एग्जीबिशन ग्राउंड के लिए बनाई गई थी, लेकिन साउथ जोन पुलिस ने इसकी अनुमति नहीं दी। CAA के विरोध कर रहे कांग्रेस नेता संदीप दीक्षित को मंडी हाउस में पुलिस ने हिरासत में लिया। लाल किले के पास CAA के विरोध में प्रदर्शन कर रहे JNU के पूर्व छात्र और कार्यकर्ता उमर खालिद को पुलिस ने हिरासत में लिया। लखनऊ में भी नागरिकता संशोधन एक्ट के खिलाफ प्रदर्शन को देखते हुए मेट्रो को बंद किया गया है। परिवर्तन चौक से लेकर KD Singh Babu metro station तक शाम 5 बजे तक मेट्रो बंद रहेगी। CAA के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे रामचंद्र गुहा हिरासत में लिए गए।
उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक DGP OP Singh ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि किसी भी तरह के धरना प्रदर्शन की अनुमति नहीं है। प्रदेश सरकार ने इस दौरान सर्दी के प्रकोप को देखते हुए प्रदेश के सभी स्कूल और कॉलेजों में 2 दिनों गुरुवार और शुक्रवार को अवकाश घोषित कर दिया है। DGP Singh ने ट्वीट किया, 19 दिसंबर 2019 को पूरे देश में धारा 144 लागू रहेगी और किसी भी सभा के लिए कोई अनुमति नहीं दी गई है। कृपया कोई भी व्यक्ति किसी भी सभा में भाग न लें। माता पिता से भी अनुरोध है कि वे अपने बच्चों की काउंसलिंग करें। पिछले कुछ दिनों में दिल्ली स्थित जामिया विश्वविद्यालय में असामाजिक तत्वों के द्वारा की गई तोड़फोड़ और सीलमपुर में हिंसा के बाद से देश भर में पुलिस सतर्कता बरत रही है। उत्तर प्रदेश में भी CAA को लेकर कई विश्वविद्यालयों और शहरों में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, जिनको लेकर प्रदेश की पुलिस सख्त हो गई है। प्रदेश के सभी जिलों में धारा 144 लागू होने और पूर्व अनुमति के बगैर सभी प्रकार के कार्यक्रमों पर रोक के बीच समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन की कोशिश करने की प्रबल संभावना से टकराव की आशंका है। इससे पहले मुख्यमंत्री ने DGP और अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी के अलावा STF और ATS के आला अफसरों के साथ बैठक कर प्रदेश में हिंसक घटनाओं पर नाराजगी जताते हुए शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए जरूरी कदम उठाने के लिए निर्देश दिए थे। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि प्रदेश में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए राज्यव्यापी विरोध प्रदर्शन से पहले ही CRPC की धारा 149 के तहत 3000 लोगों को नोटिस जारी किया गया है। कुछ लोगों से पुलिस ने विरोध प्रदर्शन के दौरान शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए बॉन्ड भी भरवाया है। CAA के विरोध में वाम दलों के बिहार बंद को लेकर गुरुवार को सुबह से ही बंद समर्थक सड़कों पर उतर आए, जिसमें आवागमन प्रभावित हुआ। पटना के पास गांधी सेतु जाम करने से सैकड़ों वाहन जाम में फंस गए। बिहार के कई इलाकों में ट्रेनों को रोककर रेल सेवा बाधित की गई। बिहार बंद को जन अधिकार पार्टी सहित महागठबंधन में शामिल कांग्रेस, रालोसपा, VIP और हमने समर्थन दिया है। आरा में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 30 को बिहार बंद समर्थकों ने जाम कर दिया, जिससे पटना आरा मार्ग पर आवागमन ठप है। इसके अलावा पटना, भागलपुर, पूर्णिया सहित कई इलाकों में लोग सड़कों पर उतरे और सड़कों पर आगजनी की गई। पटना में भी एहतियातन अधिकांश स्कूलों को बंद करा दिया गया है। हाजीपुर, पूर्णिया में भी बंद समर्थक सड़कों पर उतरे और कई क्षेत्रों में सड़कें जाम की। वाम दलों द्वारा CAA और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर NRC के विरोध में नारेबाजी की जा रही है। इस बीच बिहार बंद के कारण लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। सहरसा में सुबह सहरसा समस्तीपुर मेमो ट्रेन को बंद समर्थकों ने आधे घंटे से अधिक समय तक रोके रखा। दरभंगा के लहरियासराय स्टेशन पर प्रदर्शनकारियों ने कमला गंगा इंटरसिटी एक्सप्रेस को रोक दिया। हाजीपुर में भी ट्रेन रोके जाने की सूचना है।